तेरे संग जीना कितना आसान लगता है, तेरे संग जीना कितना आसान लगता है, जो तू नहीं तो मरना कितना मुश्किल लगता है। साथ खड़े रहकर चलना तो सिखा दे बस एक बार, साथ खड़े रहकर चलना तो सिखा दे बस एक बार। कभी कभी आसमां चूमना भी कितना आसान लगता है, कभी कभी आसमां चूमना भी कितना आसान लगता है। Welcome to my channel, this is Ravi here. आज हम बात करने वाले हैं अपने वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है, आपको इसके बारे में नॉलेज होना ही चाहिए। Not as a UPSC aspirant, हर इंसान को इसका नॉलेज होना चाहिए और आने वाले कुछ डिकेड्स में बोलूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप सिस्टम की बात करो, साइबर क्राइम्स की बात करो, ये पर्टिकुलर टॉपिक जो आज डील करने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं बात कर रहा हूँ RANSOMWARE अटैक्स की। It's a kind of cyber crime जिसके बारे में हम बात करने की कोशिश करेंगे, करंट सिचुएशंस की बात करेंगे, क्या रिसेंट रिसेंट डेवलपमेंट्स क्या हैं, हम इन चीज़ों को ऊपर अच्छे से बात करने की कोशिश करेंगे, समझेंगे कि कितनी इंपॉर्टेंट है हमें इन चीज़ों का नॉलेज होना और हम कितना अभी कम जानते हैं इन चीज़ों के बारे में। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, RANSOMWARE ATTACK क्या होता है? It's a cy computer attack, computer virus attack. It means what? जैसे कि अभी कोरोना वायरस ने आपकी बॉडी को इम्पैक्ट किया है, आपकी बॉडी में क्या है, एक वायरस इंपैक्ट करता है, अटैक करता है। और अटैक करने का क्या मतलब होता है? आपकी इम्यूनिटी को वो डिस्ट्रॉय करेगा, आपकी इम्यूनिटी को कम करेगा, आप खड़े नहीं हो पाओगे, आप चल नहीं पाओगे, आप अपनी आप अपने आप को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम से सांस नहीं ले पाते हो। जैसा कि एक पार्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट जो इसका सीरियस सिम्टम्स है, क्या होता है इसका मतलब? आपका जो नेचुरल बॉडी है ना, उसको उसने डिस्ट्रॉय कर दिया अंदर अंदर। सिमिलर होता है RANSOMWARE ATTACK और एक कंप्यूटर वायरस अटैक। दूर बैठा इंसान कहीं से भी, दुनिया के किसी कोने से भी, अभी मेरे सिस्टम पे जिसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसको ईजिली इनक्रिप्ट कर सकता है वो। मेरा जीमेल अकाउंट से, मेरा सोशल मीडिया अकाउंट से, मेरे वाईफाई के जो भी पासवर्ड अकाउंट्स होंगे, किसी भी तरीके का यूज करके दूर बैठा इंसान मेरे कंप्यूटर में एक ऐसा बग डाल सकता है, एक ऐसा वायरस पुट कर सकता है जिसके बाद मेरा सिस्टम बिल्कुल भी काम करना बंद कर देगा। वो मेरा डेटा के साथ ईजिली खेल सकता है, वो मेरे डेटा को थ्रेटन करेगा, उसको यू नो पब्लिक करने की बात करेगा। इसको बोलते हैं ransomware attack. It's a kind of computer attack, cyber cyber crime, cyber bullying, cyber harassment, cyber threats आप सबने फेस किए होंगे लाइफ में। Facebook, WhatsApp users, Insta users, Twitter users, आप सबने कभी ना कभी साइबर बुलिंग फेस की होगी अपनी लाइफ में, साइबर हैरासमेंट फेस की होगी। कोई भी आपको मैसेज करके कुछ भी बोल बोल रहा है, आप कुछ नहीं कर पाते हो। ये होती है साइबर क्राइम्स। उसी तरीके की RANSOMWARE ATTACK होती है, इसमें मालवेयर अटैक होता है। क्या होता है, मैं मैं बता रहा हूँ इसको इस, इस तरीके से समझने की कोशिश करो। आपकी अगर किसी ने आपके कंप्यूटर में वायरस अटैक कर दिया, कुछ ऐसा पुट कर दिया जिसको आप कुछ नहीं कर पा सकते हो, क्या करोगे आप?
उसके बाद वो रैंसम डिमांड करता है। इसको RANSOMWARE क्यों कहते हैं? वो आपसे पैसे डिमांड करेगा। करेंसी में नहीं कि हाँ आप इंडियन करेंसी में दो, ऐसा नहीं करेगा, वो आपसे बिटकॉइन में मांगेगा। जब से बिटकॉइन आया ना, क्रिप्टो करेंसी, तब से चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। 300% का इंक्रीमेंट हुआ है पिछले साल के कंपैरिजन में। अभी तक इसी साल 4-5 महीने हुए हैं और 300% का इंक्रीज हुआ है। मैं आपको Fox News का प्रॉपर डेटा दिखाऊंगा, एक यूनाइटेड स्टेट्स की हालत कितनी ख़राब है वो सब बताऊंगा मैं आपको। RANSOMWARE ATTACK समझ में आ गया आपको क्या है? देखिए आगे हम बात करेंगे। एग्जाम्पल्स ऑफ RANSOMWARE क्या होता है। वानाक्राई पिछले साल बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में था। वानाक्राई, वानाक्राई क्या है? एक तरीके का वायरस है, आपके बॉडी, आपके सिस्टम में किसी ने डाल दिया, आपकी स्क्रीन लॉक, आपको ऐसा दिखेगा, बिल्कुल ऐसा प्रोटेक्टेड डॉक्यूमेंट, आप कुछ नहीं कर पाओगे, कांट व्यू, आपको ये सब स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, ओपन करो, मतलब अगर इस तरीके से हो गया ना तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, आपको उसको पेमेंट करना ही पड़ेगा। वो आपसे billions of dollar, millions of dollars, हज़ारों लाखों रुपए मांगेगा, आपको देना ही पड़ेगा। इसके बाद भी गारंटी नहीं है कि वो ओपन हो जाएगा। वो आपको एक तरीके का पासवर्ड भेजेगा कि आप इसके बाद इनक्रिप्ट कर लो, सॉरी डिक्रिप्ट कर लो, नहीं कर सकते हो आप। मतलब आपका सिस्टम ब्लॉक, हमारा और आपका तो छोड़ो, कॉमन मैन की यूनाइटेड स्टेट्स में पिछले 3-4 दिनों में जो अटैक्स हुए इधर, पिछले एक वीक की अगर मैं आपको बताऊंगा ना कहानी, आप शौक हो जाओगे। ठीक है, कॉलोनियल पाइपलाइन करके एक यूनाइटेड स्टेट्स में एक पर्टिकुलर कंपनी थी जो कि ह्यूस्टन से पाइपलाइन के थ्रू गैस सप्लाई करती थी, उस पर उन्होंने उसके कंप्यूटर पे अटैक कर दिया। आप सोचो कैसे अटैक करेगा, कोई भी कंट्री कहीं से भी बैठा कोई इंसान हैक कर लेगा आपके कंप्यूटर को, अटैक कर, उसने उसमें एक ऐसा वायरस पुट कर दिया, एक ऐसा बग डाल दिया, उसके बाद उसने मिलियंस ऑफ डॉलर्स मांगे थे। और आप बिलीव नहीं करोगे, जब मैं वीडियो बना रहा था उसके पहले ही मैंने देखा कि 50 मिलियन डॉलर उस कंपनी ने दिए उस RANSOMWARE अटैकर्स को, 50 मिलियन डॉलर्स देना पड़ा उसको, उसके बाद जाके वो सिस्टम स्टार्ट हो पाई है। यूनाइटेड, यूनाइटेड स्टेट्स में प्रॉब्लम डेवलप हो गई थी पाइपलाइन के, you know, computer पे अटैक, मतलब इस कंप्यूटर पे अटैक करने के बाद तो सिस्टम फंक्शन ही नहीं कर पा रहा था, तो कैसे काम करेगा, ये होता है इस पे प्रॉब्लम। ठीक है, कुछ और एग्जांपल्स अगर मैं आपको बताऊं तो, और पेटिया, पेटिया तो सबने पढ़ा होगा, पेटिया के बारे में तो सब जानते होंगे ऑलमोस्ट। फिर उसके बाद बैड रैपिड, क्रिप्टो लॉकर, जैसे मैंने आपको बताया more than 300% increase in attacks comparing last year, और average ransom payment jump 31% to two, two lakh thirty three thousand eight hundred seventeen dollar, इस इतने रेट के साथ बढ़, बढ़ा है, 300% की इंक्रीमेंट हुई है RANSOMWARE अटैक्स में। Russia, Korea, North Korea, Turkey, ये सब देश ऐसे हैं ना जी जो टॉप करते हैं इन चीज़ों में। यूनाइटेड स्टेट्स की वल्नरेबिलिटी इतनी ज़्यादा है, इतना हाई है कि पिछले 3-4 दिनों में ही, पिछले अगर एक वीक की मैं आपको कहानी बताऊं तो कॉलोनियल गैस पाइपलाइन की मैंने आपकी बात की, उसके अलावा गैरी इंडियाना आज का अटैक है, एक वॉशिंगटन डीसी में एक सिटी है, वहाँ अटैक हुआ है, वहाँ पे स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट में अटैक किया गया, वहाँ के RANSOMWARE कंप्यूटर पे कितने लोगों की डेटा चोरी कर ली गई है, कितने लोगों का डेटा थ्रेट है। इसके अलावा आयरलैंड में पब्लिक हेल्थ पब्लिक हेल्थ जो सर्विस है वहाँ किस कंप्यूटर सिस्टम में अटैक किया गया है, मुझे नहीं पता कहाँ से आते हैं सर, आप डिक्रिप्ट कर ही नहीं पाओगे इतना ईजिली, इतना बुरा अटैक होता है RANSOMWARE अटैक्स।
इंडिया की अगर मैं बात करूँ, इंडिया की कहानी, इंडिया भी इनसे कहीं भी अछूता नहीं है। इंडिया की वल्नरेबिलिटी तो और है। प्रॉब्लम क्या होती है ना कि हमारे जो कंप्यूटर सिस्टम होते हैं ना, हम प्रिपेयर नहीं रखते उन चीज़ों को, क्योंकि जब कंप्यूटर सिस्टम बने थे ना तब साइबर क्राइम्स इतने नहीं होते थे। यूनाइटेड स्टेट में तो कंप्यूटर बहुत पहले बना, उस टाइम इतना इन चीज़ों का कोई ध्यान नहीं रखा कि किस तरीके से साइबर क्राइम्स भी हो सकती है, कोई अटैक भी कर सकता है हमारे सिस्टम पे। इसके कारण ये इतने एज ओल्ड हो चुके हैं, जिसके कारण सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है। अगर आप उसको अपडेट करते रहोगे, आपकी टेक्निकल एडवांसमेंट होती रहेगी, तो इतना पॉसिबल नहीं हो पाता अटैक कर पाना। अगर मैं RANSOMWARE को छोड़ दूँ, सिर्फ मालवेयर अटैक की बात करूँ, तो कुछ दिन पहले मुंबई में हमारी जो you know power power outage हो गई थी, उसमें बहुत बड़ा अटैक हो गया था। उस तरीके से कुछ दिन पहले कुडनकुलम जो हमारा न्यूक्लियर पावर प्लांट है, वहाँ अटैक हो गया था। तो ये इतना ईजिली अटैक होता है ना आजकल के टाइम्स में कि आप बिलीव नहीं कर सकते कि कोई भी आपके कंप्यूटर को कितना ईजिली हैक करके अटैक करके आपसे रैंसम डिमांड कर सकता है। इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो इंडिया दुनिया का सेकेंड मोस्ट टारगेटेड कंट्री है RANSOMWARE अटैक्स में after United States of America. With an over 39% rise in ransomware attacks in the past three months, India ranked second only to the United States among the countries most affected by the threat. उनचालीस परसेंट का इंक्रीमेंट हो गया सिर्फ इंडिया में अगर मैं बात करूँ RANSOMWARE अटैक्स की। साइबर क्राइम्स को तो छोड़ दो, और मालवेयर अटैक्स नहीं, सिर्फ RANSOMWARE अटैक्स में थर्टी नाइन परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की जो पावर यूटिलिटीज है उनको हैक किया गया था। उस तरीके से अगर मैं बात करूँ यहाँ पे उत्तर हरियाणा बिजली कर एक निगम होती है, वहाँ पे अटैक किया गया था। बी एस एन एल के ऑफिस में अटैक किया गया था। तो these are the recent incidents जो इंडिया में फेस, इंडिया में की you know ransomware attacks के रिसेंट इंसिडेंट्स हुए हैं। आप समझ रहे हो प्रॉब्लम्स क्या है इसमें? सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि आप कुछ नहीं कर पा कर सकते, डिक्रिप्ट नहीं कर सकते जब तक आप रैंसम पे नहीं करोगे। वो आपसे हैवी रैंसम डिमांड करेगा, लाखों करोड़ों रुपए रैंसम डिमांड करती है। गवर्नमेंट है तो बहुत ज़्यादा। हमें इनको रोकना पड़ेगा। रोकेंगे कैसे? न्यूक्लियर सॉरी टेक्निकल एडवांसमेंट। मौका ही नहीं दो। आपको अपनी वल्नरेबिलिटी पे खुद फोकस करना पड़ेगा। आप अपने डेटा को इतना इजीली किसी को परमिशन मत दो। जैसे ही कुछ आपको लगे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को, जैसे कि मैं बहुत ईजिली परमिशन नहीं देता, कोई भी ऐप यूज़ करता हूँ तो बहुत पढ़ने के बाद देता हूँ या फिर नहीं देता हूँ, मुझे लगता है नहीं नहीं ज़रूरत है तो नहीं देता मैं। आप भी ऐसे करो, कितना भी ईजिली कोई आपसे परमिशन मांगे नहीं दो। और उसके अलावा आप देखो कि अगर लग रहा है थोड़ा बहुत भी डाउट तो इसको कंप्लेन करो, तभी ये वल्नरेबिलिटीज रोक पाएंगे। ठीक है, अगर मैंने जैसे आपको मैंने बताया था कि कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस हैं जो मैंने कुछ दिन पहले लिखे थे, जैसे कि देखो, wait till end comes as end. जब तक वेट करो तब तक वेट करना चाहिए इंसान को जब तक एंड खुद ब खुद आ ना जाए अपने आप में। लाइक like, आपको लगे कि नहीं यही अंत है, मतलब दिस इज द एंड. जब वो आके खुद आपसे कहे कि नहीं यही अंत है, इसके बियॉन्ड कुछ नहीं है, तब तक वेट करो।
वरना आने वाले अगले जो पचास साल हैं ना, वो सिर्फ हैकर से ही बिलोंग करते हैं। Second half of this century, twenty first century, if we manage to survive, अगर हम वहाँ तक जी पा लिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है, till then belongs to new pandemic called hackers virus. आज हम कोरोना वायरस से फेस कर रहे हैं, आने वाला सेकेंड जो डिकेड होगा, आने वाला जो सेकेंड हाफ होगा इस सेंचुरी का, वहाँ हम हैकर्स वायरस के साथ डील कर रहे होंगे। ठीक है, only hackers and Africa will be news in second half of the century. ये मैंने क्यों लिखा? आने वाले जो सेकेंड हाफ होंगे वहाँ अफ्रीका में ही आपको सब, क्योंकि अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट बचेगा जहाँ पे आप एडवांसमेंट कर पाओगे, बाकी सारी जगह कंप्लीट एडवांसमेंट हो चुकी होंगी। और दूसरा जो न्यूज़ में रहने वाला है वो hackers. So it's up to you कि आप कैसे इन चीज़ों से बचते हो, कैसे चीज़ों की वल्नरेबिलिटी को समझते हो, अपनी वल्नरेबिलिटी को रोकना पड़ेगा आपको खुद ही। सो ठीक है, ये सारी चीज़ें थी, मैंने आपको बता दिया। जो भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, काफ़ी सारे न्यूज़ आउटलेट्स के, आप उनको एक बार देखना, पढ़ना। It's very very important article, just go through this, you will get a lot of information there from there, no. Thank you.